Electromagnetic waves की स्टूडेंट्स इंट्रोडक्शन देखते हैं, इसकी प्रोपेगेशन और जो इसकी जनरेशन है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे डिटेल के साथ। यहाँ पर हम जस्ट इसका इंट्रोडक्शन देंगे Electromagnetic Waves क्या है। देखिए जैसे कि इसके, अ, आप टॉपिक को देख रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, यानी इसमें एक्चुअली आप देख रहे हैं दो वेक्टर जो है वो इन्वॉल्व है, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर। तो ऐसे वेव्स जो कि बगैर वैक्यूम के ट्रेवल करते हैं और इसमें ये दोनों वेक्टर्स एक दूसरे के साथ लिंक्ड होते हैं, यानी उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी होता है, मैग्नेटिक फील्ड भी होता है। ऐसे वेव्स को, ऐसे डिस्टर्बेंस को हम कहते हैं Electromagnetic Waves. अब जिस तरह के हमने, अ, नाइन्थ लेवल पे या मैट्रिक लेवल पे पढ़ा था कि बेसिकली अगर हम अकॉर्डिंग टू मीडियम वेव्स को डिवाइड कर ले कैटेगरीज में, तो वो हमारे पास आते हैं एक, अ, मैकेनिकल वेव्स, मैकेनिकल वेव्स, यानी ये वो कैटेगरी, उस कैटेगरी की हम बात कर रहे हैं कि जिसमें हम देखते हैं कि कौन से वेव्स मीडियम के बगैर ट्रेवल कर सकते हैं, कौन से विदाउट मीडियम। सो इसमें आते हैं मैकेनिकल वेव्स, मैकेनिकल वेव्स, और सेकंड नंबर पर आते हैं, यानी ये इसकी मेन कैटेगरी है, सेकंड नंबर पे आते हैं Electromagnetic Waves, जो कि ऊपर हम लिख चुके हैं, शॉर्टली इसको हम कहेंगे E M waves, electromagnetic waves. So यहाँ पर हम बात करेंगे Electromagnetic Waves की। एक्चुअली जिस तरह के हमने बात की कि इसमें इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स होते हैं, सो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स किस तरह होते हैं, किस तरह एक दूसरे के साथ लिंक्ड होते हैं, अ, ये फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पर इसकी जो फिगर है वो दिखाते हैं कि किस तरह हम इन दोनों को लिंक कर सकते हैं या इनकी जो ट्रेवलिंग होती है वो किस तरह होती है, किस तरह ये मूव करते हैं। सो यहाँ पर हम दिखाते हैं फिगर इसकी। ये देखिए, ये Electromagnetic Waves की जो हमारे पास सिंपल एक फिगर है, किस तरह वो ट्रेवल करते हैं वो हम दिखाते हैं यहाँ पर। अब देखिए जिस तरह के हमने अल्टरनेटिंग करंट या अल्टरनेटिंग वोल्टेज का ग्राफ पढ़ा था, आपने देखा था कि सपोज हम एक साइन वेव से अगर उसको शो कर ले, ये देखिए एक अल्टरनेटिंग वोल्टेज आप कंसिडर कर ले, इसमें हमने देखा था इस तरह के वेव में कि जो इसकी मैग्नीट्यूड है वो देखिए फर्स्ट जीरो है, आहिस्ता आहिस्ता उसकी मैग्नीट्यूड जो है वो इंक्रीज हो रही है। सो देखिए यहाँ तक इंक्रीज हो गई, फिर यहाँ तक इंक्रीज हो गई, यहाँ तक इंक्रीज हो गई। सो आहिस्ता आहिस्ता उसकी वेव्स जो मैग्नीट्यूड है वो इंक्रीज होती है, पीक वैल्यू पर पहुंचती है, फिर डिक्रीज होना शुरू हो जाती है इस तरह यूं, फिर जो है नेगेटिव डायरेक्शन में वो इंक्रीज होना शुरू हो जाती है, रिवर्स डायरेक्शन में यूं आता है। तो इस तरह इनकी जो, जो दोनों लूप्स यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में, फॉरवर्ड डायरेक्शन में और जो रिवर्स डायरेक्शन में, ये दोनों लूप्स जब हम कंबाइन करते हैं तो हम कहते हैं कि इससे एक वेव बनता है उनका। सो, बिल्कुल इसी तरह Electromagnetic Waves का जो फिगर हमने दिखाया हुआ है, आप देख रहे हैं कि इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड भी है जो रेड से शो हो रहा है, that is electric field, और जो ब्लू से शो, हम शो कर रहे हैं this is magnetic field vector. देखिए ये मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर है, इसको मैं बी से डिनोट करता हूँ, और ये हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर, इसको मैं ई से डिनोट करता हूँ। सो आप देख रहे हैं कि अगर मैं फर्स्ट इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर को देखूं तो देखिए उसकी जो वैल्यू है वह आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज हो रही है। यानी आप इन वेक्टर्स को देखें, इनकी मैग्नीट्यूड को देखें, वो आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज हो रहा है, पीक वैल्यू पर पहुंचता है। ये इसकी देखें यहाँ तक इसकी पीक वैल्यू आ जाती है, ये पीक वैल्यू जिस तरह के हमने अल्टरनेटिंग वोल्टेज में पढ़ा था, पीक वैल्यू आ जाती है, फिर डिक्रीज होना शुरू हो जाती है। फिर देखिए आप नेगेटिव डायरेक्शन में, फिर ये इसकी नेगेटिव डायरेक्शन में पीक वैल्यू आ जाती है, यानी reverse direction negative Y axis पे। तो इस तरह जो रेड वन है आप देख रहे हैं कि वो एक खास टाइम पीरियड के बाद, एक खास टाइम के बाद अपना डायरेक्शन भी रिवर्स करता है और उस तरह उसका मैग्नीट्यूड जो है वो अल्टरनेटिवली चेंज होता रहता है। बिल्कुल इसी तरह जो मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर है वो आप देखें इसके लिए वो परपेंडिकुलर है, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर को वो क्या है, परपेंडिकुलर। यानी अगर आप देखें ये सपोज वाई एक्सिस है इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर, सो जो मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर है वो जी एक्सिस पे हम ले रहे हैं, जी एक्सिस पे देखिए वो बिल्कुल उसके साथ 90 डिग्रीज का एंगल बना रहा है। सो दोनों जो है एक दूसरे के परपेंडिकुलर है और उसमें जो वेरिएशन है वो बिल-, बिल्कुल उसी तरह आ रहा है। देखिए इसका जो वेव है वो बिल्कुल यूं बन रहा है, उसी तरह, उसी तरह का वेव बन रहा है, लेकिन जस्ट उसकी जो डायरेक्शन है, अ, जो इसकी वाइब्रेटरी डायरेक्शन है, जिस डायरेक्शन में वो वाइब्रेट कर रहा है वो इसके लिए परपेंडिकुलर है। सो दोनों की जो वेरिएशन है वो एक दूसरे पर डिपेंड करता है। जिस तरह के हमने हिस्ट्री में पढ़ा था, हिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, कि अगर सपोज आप एक चार्ज को मूव करते हैं, चार्ज को मूव करते हैं यानी इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो क्या करता है, मूविंग चार्जेस वो जनरेट करते हैं मैग्नेटिक फील्ड को। यहाँ पर हम जस्ट उनको सिंबल से शो कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली उनकी चेंजेस की वजह से होते हैं। जब आप एक फील्ड को चेंज करते हैं, वेरी करते हैं, तो वो नेक्स्ट फील्ड को प्रोड्यूस करते हैं। इसी तरह जब आप मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं, उसका फ्लक्स चेंज करते हैं, सो वो इन रिजल्ट आपको देता है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो बिल्कुल आप देख रहे हैं कि एक फील्ड वेरी करता है तो उसके बाद दूसरा आता है, दूसरा फील्ड वेरी करता है तो उसके बाद फिर इलेक्ट्रिक आता है, इलेक्ट्रिक फिर वेरी करता है तो फिर मैग्नेटिक आता है। तो इस तरह एक दूसरे पर वो डिपेंड कर रहे हैं। यानी ये जो दोनों फील्ड्स हैं ये एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं, एक दूसरे की वजह से ही ये प्रोड्यूस होते हैं। और जब ये प्रोड्यूस होते हैं तो ये स्पेस में स्प्रेड हो जाते हैं इन ऑल डायरेक्शंस। ये तो हमने एक ही डायरेक्शन शो किए हुए हैं, लेकिन मुख्तलिफ डायरेक्शन में स्प्रेड हो जाते हैं और इनकी जो स्पीड है ये एक, एक एब्सोल्यूट स्पीड के साथ स्प्रेड होते हैं। जब हम इसकी वैल्यू देखते हैं वैक्यूम में, और इसकी जो वैल्यू है वो हम स्पीड ऑफ लाइट से लेते हैं, जो कि है three into ten raise to power eight meters per second, three into ten raise to power eight meters per second, ये उनकी स्पीड है। यानी एक्चुअली अगर हम देखें तो जो लाइट है वो भी एक्चुअली पार्ट है electromagnetic waves का।
इनकी जो स्पीड है वो सबकी सेम होती है, लेकिन जस्ट जो डिफरेंस है मुख्तलिफ वेव्स में वो किस, किन क्वांटिटीज में होता है, फ्रीक्वेंसी में और वेवलेंथ में। Wavelength lambda, lambda and frequency. Frequency को हम एक और टर्म से भी डिनोट करते हैं जिसको हम न्यू कहते हैं, न्यू इस तरह, यानी एफ से भी आप इसको डिनोट कर सकते हैं, न्यू से भी कर सकते हैं। सो, जो स्पीड है इनकी सब Electromagnetic Waves की वो कांस्टेंट होती है वैक्यूम में, या अगर हम एयर में ले लें तो अप्रॉक्सीमेटली उतनी ही होती है। एयर में या वैक्यूम में उनकी स्पीड कांस्टेंट है जो कि ये है three into ten raised power eight metres per second. लेकिन जो वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी है वो फिर सारे वेव्स के डिफरेंट है, यानी मेनली ये Electromagnetic Waves हैं जो कि विदाउट मीडियम भी ट्रेवल कर सकते हैं। मैकेनिकल वेव्स को हम पर हम कंसिडर नहीं करते क्योंकि वो मीडियम डिपेंडेंट है। हम जस्ट यहाँ पर Electromagnetic Waves की बात कर रहे हैं जो कि विदाउट मीडियम ट्रेवल कर सकते हैं। सो एक्चुअली जो डिफरेंस होता है, अगर आप देखें सपोज रेडियो वेव्स जिस तरह के हम पढ़ते हैं कि वो भी Electromagnetic Waves है, रेडियो वेव्स। इसी तरह आप देखें जो माइक्रोवेव्स है हमारे पास, सपोज माइक्रोवेव्स, इसी तरह आप देखते हैं जो हमारे पास है gamma rays, gamma rays etcetera. तो ये सारे स्पेक्ट्रम पर भी हमने बात की थी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम पर। स्पेक्ट्रम का मतलब एक्चुअली ये है कि हम उनको एक खास क्वांटिटी के लिहाज से अरेंज करते हैं। बिल्कुल इसी तरह के सपोज आप कुछ स्टूडेंट्स को ले ले, कंसिडर कर ले, एक की सपोज ये हाइट है, फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट की ये हाइट है, ये हाइट है, हम उसको यूँ यहाँ पर रख लेते हैं। दूसरा स्टूडेंट से स्टूडेंट उसका हाइट इससे थोड़ा सा ज़्यादा है, उसको हम यूँ अरेंज करते हैं यहाँ पर। तीसरा उससे भी उसका हाइट ज़्यादा है, सो हम अकॉर्डिंग टू हाइट देके इसको एक खास ऑर्डर में रखते हैं। सो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, एक अरेंजमेंट आ जाएगी, एक स्पेक्ट्रम बन जाएगी। तो बिल्कुल इसी तरह Electromagnetic Waves के भी हम इनको रखते हैं अकॉर्डिंग टू स्पेक्ट्रम। और हमने देखा कि ये एक्चुअली एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर जब चेंज होते हैं तो दूसरे फील्ड दूसरे मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक को और इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक को प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में पढ़ा था। और इनकी जो स्पीड है वो कांस्टेंट है, लेकिन जो डिफरेंस है वो सिर्फ किस में है, वेवलेंथ में, वेवलेंथ में और फ्रीक्वेंसी में। यानी हर एक जो अगर आप रेडियो वेव ले लें या माइक्रोवेव्स ले लें या गैमा रेज ले लें, इनकी जो वेवलेंथ है वो सब एक दूसरे से डिफरेंट होगी, जो इनकी फ्रीक्वेंसी है वो एक दूसरे से डिफरेंट होगी। लेकिन अगर आप इनकी स्पीड देखें वैक्यूम में, एयर में, तो सब कांस्टेंट है जो कि इसके इक्वल है। और अगर आप किस, इसको किसी और मटेरियल में मूव करते हैं तो फिर इसकी स्पीड रिड्यूस हो जाती है। जो वैक्यूम में है या एयर में वो इसकी हाईएस्ट स्पीड है जो कि ये है, हमने इसकी वैल्यू दी है। और यहाँ पर इसकी जो वेवलेंथ है हम किस तरह डिफाइन करते हैं, देखिए अब यहाँ पर एक सपोज हमारे पास क्रेस्ट ये बन रहा है, एक क्रेस्ट जो है वो ये बन रहा है यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का, एक यहाँ पर क्रेस्ट बन रहा है मैग्नेटिक फील्ड का, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो जो वेवलेंथ है वो डिफाइंड हम करते हैं सिंपली दो क्रेस्ट, कंसेक्यूटिव क्रेस्ट या कंसेक्यूटिव ट्रफ्स के दरमियान जो डिस्टेंस है, डिस्प्लेसमेंट, इसको हम लेते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो वेवलेंथ है वो हम या दो कंसेक्यूटिव इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर्स के दरमियान, यानी जो इलेक्ट्रिक फील्ड के क्रेस्ट्स हैं, या फिर दो कंसेक्यूटिव मैग्नेटिक फील्ड के क्रेस्ट्स के दरमियान, यानी आप यूँ मैग्नेटिक फील्ड के क्रेस्ट के दरमियान ये ले सकते हैं, ये भी वेवलेंथ है, और अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड के दो क्रेस्ट्स के दरमियान या दो ट्रफ्स के दरमियान है वो भी वेवलेंथ है। और इस तरह आप देख रहे हैं कि दोनों एक दूसरे के लिए भी परपेंडिकुलर है और जिस डायरेक्शन में ये मूव कर रहे हैं उस डायरेक्शन को भी परपेंडिकुलर है। तो इसीलिए हमारे पास कौन से वेव्स हैं, ट्रांसवर्स वेव्स।